आप सबको मेरा नमस्ते, अभी मैं आपको डो टुटोर्ल्स दिखाने वाले हूँ, वो है अठारा महिने से लेके दो साल के बच्चे को उसकी वेजितिन रेसिपीज और नॉन वेजिट रेसिपीज ठीक है, हमेशा हम लोग को लगता है कि हम लोग अभी अभी वही बड़ा थवरा बच्चा हो गया दे हम लोग लेकिन यह बच्चा आभी आप चो खाएंगे थालिमें वही थालिम आपकें नहीं ठालिम भी चाहिए आप उसको बच्चे को थोड़ा साम नमग डाल सकते हैं लेकिन बहुत अच्छी तरह हम लोग ने सारी रेसिपी बनाई है अपने आप देखेंगे कि उसमें लोग ने चावल इस्तेमाल नहीं किया है ठीक है बहुत सारी अलग-अलग धान यूज़ किया है बहुत सारी अलग- बनने करना है कोई और रेसिपी में आप लोग मा का दूद भी अंदर डाल सकते हैं पकाने के टाइम तो आप मा को सिखा सकते हैं कि कैसे अपना दूद निकालके बचे की रेसिपी में डाल सकते हैं ठीक है धन्यवाद 19 से 24 मेहने के शिशु के लिए शाकाहरी खानों पर बने स्पोकन टुटोरियल में आपका स्वागत है इस टुटोरियल में हम सीखेंगे कैलरी की जरूरते कुछ पौश्टिक शाकाहरी खाना बनाना इस आईू में शिशु परिवार के बाकी सदस्यों की तरह ही खाना खाने के लिए तैयार होते हैं पूरक आहार के साथ साथ शिशुओं को दो वर्ष की आयू तक स्तनपान कराना चाहिए इस दोरान रोजाना 550 कैलरी उर्जा की जरूरत होती है इस आयू में शिशुओं को एक कप खाना दिया जाना चाहिए एक कप लगभग 250 मिलिलीटर या 16 बड़े चम्मच खाना होता है इसे दिन में 5 बार दिया जाना चाहिए अब खाना बनाना सीखना शुरू करते है पहला है भरवां खांडवी इसे बनाने के लिए आपको चाहिए होगा एक बड़ा चम्मच भुना बेसन 50 ग्राम दही एक बड़ा चम्मच बारी किया हुआ पनीर एक बड़ा चम्मच उबली हुई फुल गोभी दो चोटा चम्मच मूग फली की पावडर आपको यह भी चाहिए होगा एक चोथा ही चोटा चम्मच हल्दी पावडर एक चोथा ही चोटा चम्मच जीरा पावडर एक चोथा ही चोटा चम्मच मिर्च पावडर एक चोथा ही छोटा चमच अद्रक लहसुन का पेस्ट, एक छोटा चमच घी, दो चुटकी नमक पहले में आपको बताऊंगी कि खांडवी में भरने वाला मिश्रन कैसे तयार करते हैं बारी किये हुए पनीर, उबली फुलगो भी और मुंफली के पावडर को एक साथ मिलाए पैन में आधा छोटा चमच घी गर्म करें मिश्रन को पैन में 5-7 मिनट तक भूने इसमें जीरा पावडर, मिर्च पावडर और एक चुटकी नमक डाले इसे अच्छे से मिलाए और धीमी आज पर 4-6 मिनट तक पकने दे भरने वाला मिश्रन तयार है रोल बनाने के लिए दही को कटोरे में ले इसमें हल्दी पावडर, अधरक लहसुन पेस्ट और थोड़ा सा पानी डाले चुटकी भर नमक डाले और इसे अच्छे से मिलाए इसमें भूना हुआ बेसन डाले और अच्छे से मिलाए ध्यान दे कि कोई गाठे न हो अब इस तैयार पेस्ट को बरतन में डाले और इसे 5-7 मिनट तक पकाए इसे गाढ़ा होने तक लगातार हिलाते रहे पेस्ट में कोई गांठ नहीं होनी चाहिए अब एक बड़ी प्लेट के पिछले हिस्से पर आधा छोटा चम्मच घी लगाए प्लेट पर पेस्ट की पतली और समान परत लगाए हम इसे खांडवी कहेंगे खांडवी को कुछ समय तक थंडा होने दे अब खांडवी पर बनाए हुए मिश्रन की पतली परत फैलाएं फिर खांडवी को समान आकार के टुकडों में काटे फिर हलके हाथ से हर टुकडे को कस कर रोल करे भरवा खांडवी तयार है दूसरा सीखेंगे सुरज मुखी के बीजों की चटनी के साथ कोदों से बना डोसा इसे बनाने के लिए आपको चाहिए 15 ग्राम कोदो 15 ग्राम उड़द 15 ग्राम सुरज मुखी के भुने बीज एक बड़ा चमच कसा हुआ नारियल आपको यह भी चाहिए होगा एक बारिक कटा टमाटर एक हरी मिर्च आधा नीम्बू का रस आधा छोटा चमच घी दो चुटकी नमक बनाने का तरीका कोदों और उड़द को धोए और साथ से आट गंटों के लिए पानी में भीगो दे भीगने के बाद मिक्सर या सिल्बट्ते में इसका बारिक पेस्ट बनाए खमिर के लिए इस पेस्ट को आट से नो घंटे तक अलग रखे पेस्ट के खमिर उठने के बाद एक चुटकी नमक डाले और अच्छे से मिलाए अब पैन में घी गर्म करे पैन में एक चम्मच पेस्ट डाले इस पेस्ट को गोलाकार आकार में फैलाए इसे दो से तीन मिनट तक दोनों और से पकाए कोदो का डोसा तयार है अब मैं आपको चटनी बनाने का तरीका समझाऊंगी सुरज मुखी के भुने बीज और कसा हुआ नारी अले एक हरी मिर्च, टमाटर और एक चुटकी नमक डाले मिकसर में या सिलबटे पर पीस कर इसका पेस्ट बनाए इसे एक कटोरे में डाले आधा निम्बू निचोडे और इसे अच्छे से मिलाए सुरज मुखी के बीजों की चटनी तयार है इसे डोसा के साथ परोसे तीसरी रेसिपी सीखेंगे दही करी में तील और सहजन के पत्तों का कटलेट जरूरी सामगरिया है एक बड़ा चमच तील का पाउडर एक बड़ा चमच भुना बेसन बीस ग्राम सहजन के धुले पत्ते सो ग्राम दही एक चोथाई छोटा चमच हल्दी पाउडर आपको यह भी चाहिए होगा एक चोथाई छोटा चमच जीरा एक चोथाई छोटा चमच सरसो साथ से आठ करी पत्ते एक चुटकी नमक एक छोटा चमच घी बनाने का तरीका एक पैन गर्म करे और तिल को सुनेरा होने तक भूने उन्हें थंड़ा होने दे और फिर मिक्सी में इसका बारिक पाउडर बनाए अब पैन गर्म करे और सहजन के पत्ते डाले और 5 मिनट तक भूने इसे प्लेट पर निकाले भुने पत्तों में तील का पावडर डाले भुना हुआ बेसन डाले हल्दी पावडर और एक चुटकी नमक डाले इसे अच्छे से मिलाए थोड़ा सा पानी डाल कर साफ हातों से आटा गुंथ ले फिर गुंथे आटे के दो गोले बनाए और इसके चपते कटलेट बनाए अब पैन में आधा छोटा चमच घी गर्म करे अब दोनों और से पकने तक पैन में इन कटलेट को भूने इन्हें बाद के उप्योग के लिए रखे अब हम करी बनाएंगे स्टील के बरतन में आधा छोटा चमच घी गर्म करे इसमें जीरा, सरसो और करी पत्ता डाले बीजों के भुन्ने के बाद फेटा हुआ दही और हल्दी पाउडर डाले इसे पाच मिनट तक पकाएं तरी के पकने के बाद उसमें तील के कटलेट डाले इसे धीमी आज़ पर तीन से पाच मिनट तक पकाएं दही करी में तिल और सहजन के पत्तों का कटलेट तयार है अगला सीखेंगे कंगनी का पुलाव जरुरी सामगरी है एक बड़ा चमच भीगोए कंगनी एक बड़ा चमच अंकुरित लोबिया 50 ग्राम दही 2 छोटा चमच मूंगफली पावडर 4 छोटा चमच कसा हुआ गाजर एक छोटा कटा प्याज जरुरी मसाले है एक चोथाई छोटा चमच हल्दी पावडर एक चोथाई छोटा चमच मिर्च पावडर एक चोथाई छोटा चमच जीरा पावडर अन्य आवशक सामगरीया है 7 से 8 करी पत्ते एक चुटकी नमक और एक छोटा चमच घी आगे बढ़ने से पहले अब मैं आपको अंकुरन का तरीका समझाऊंगी लोबिया को धोए और आच से नो घंटे तक पानी में भिगोए फिर इसे एक चलनी में डाल कर पानी से अच्छी तरह धो ले सारा पानी निकल जाने दे और फिर इसे एक साफ सुथी कपड़े में बांध दे अंकुरन तक इसे अलग रखे अब हम इसे बनाना शुरू करते है प्रेशर कुकर में घी गर्म करे, प्याज और करी पत्ते डाले धीमी आँच पर चार से पाच मिनट तक भूने अब इसमें अंकुरित लोबिया, कंगनी, गाजर और दही डाले अब इसमें सभी मसाले और नमक भी डाले इसे अच्छे से मिलाए एक कब पानी डाले और फिर से मिलाए इसे चार से पाँच सीटी तक कुकर में पकाए कंगनी का पुलाव तयार है बताये हुए सभी खाने प्रोटीन और ओमेगा-3 फैटी एसीर से भरपूर है ये विटामिन B कॉम्पलेक्स, फास्परस, पोटेशियम और जिंक के स्त्रोथ है ये केलशियम, मैगनेशियम, आईरन और सलफर के भरपूर स्त्रोथ भी है अच्छे स्वास्त के लिए इन खानों को अपने शिशू के रोज के खाने में शामिल करे अब यह टुटोरियल यही समाथ होता है यह स्क्रिप्ट विका सेमवाल द्वारा अनुवादित है मैं स्नेहांकिता देवगेकर अब आप से विदा लेती हूँ हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद उननीस से चोबीस मेहने के बच्चे के लिए मावसाहरी खानों पर बने स्पोकन टुटोरियल में आपका स्वागत है इस टुटोरियल में हम सीखेंगे उननीस से चोबीस मेहने के बच्चे के लिए उर्जा की आवशक्ताएं मेहनों के दवरान बच्चे को रोज 550 कैलरी उर्जा की जरुरत होती है। यह उर्जा पूरक आहार से मिलनी चाहिए। इस अवधी में हर बार एक कब भोजन दिन में 3-5 बार देना चाहिए। मौसम के हिसाब से आपके इलाके में मिलने वाली चीजों का उप्योग करे। अलग-अलग मावसाहरी खाने जैसे कि मचली, अंडे, चिकन और मास दिये जा सकते है। पूरक आहार के साथ साथ मा का दूद भी जरुरी होता है। दो वर्ष की आयू तक स्तनपान कराने की सला दी जाती है। अब पहला खाना बनाना सीखते हैं, मचली का कटलेट। इसे बनाने के लिए आपके इलाके में मिलने वाली कोई भी 150 ग्राम मचली का आप उप्योग कर सकते हैं। उदा हरनस्वरूप, रावस, बांगडा, पापलेट, रोहु, आदी। मैं 150 ग्राम रोहु का उप्योग करूँगी। इसको बनाने के लिए अन्य आवशक सामगरी है। आधा बारी कटा प्याज। एक अंडा। दो बड़े चमच धनिया के पत्ते। एक बड़ा चमच भुना बेसन, एक बड़ा चमच नीम्बु का रस, एक छोटा चमच घी या तेल, पाव चमच नमक। आवशक मसाले हैं। पाव चमच लाल मिर्च पावडर, आधा चमच जीरा पावडर, आधा चमच धनिया पावडर। बनाने का तरीका 150 ग्राम धुले और साफ किये गए मचली के टुकडे ले इस पर नमक, हल्दी और निम्बू का रस लगाए इसे 25 से 30 मिनट तक अलग रखे एक गिलास पानी के साथ मचली के टुकडों को कुकर में डाले तीन सीटी होने तक पकाए स्वयम प्रेशर निकलने दे और फिर धक्कन खोले मचली के टुकडे बाहर निकाले और मचली से कांटे और उसकी चमडी अलग करे चमच और साफ हातों का उप्योग करके मचली को घोट ले घोटी हुई मचली को कटोरे में ले इसमें कटे हुए प्याज और धनिया के कटे हुए पत्ते डाले फिर लाल मिर्च पावडर, जीरा पावडर और धनिया पावडर डाले मिशरन को इकटा करने के लिए आप एक बड़ा चमच भुना बेशन डाल सकते है सभी को अच्छे से मिलाए और इस मिश्रन के गोल बनाए कटलेट बनाने के लिए गोले को चप्टा करे एक घंटे तक इसे ठंडे स्थान पर रेफ्रिजरेटर में रखे अब अंडे को अच्छे से फेटे और थोड़ा नमक डाले फेटे हुए अंडे में कटलेट डुबोए और चारो तरव से लगाए पैन में तेल गर्म करे धीमी आज में कटलेट को दोनों और से तले मचली का कटलेट तयार है दूसरा सीखेंगे अंडे और चवलाई के पत्तों की करी आवर्शक सामगरी है दो उबले अंडे एक बड़ा चमच सफे तील आधा कटा हुआ प्याज आधा कटा हुआ टमाटर दो छोटा चमच घी या तेल एक चोथाई चमच नमक आवर्शक मसाले है आधा चमच लाल मिर्च पावडर आधा चमच धनिया पावडर एक चोथाई चम्मच हल्दी पाउडर बनाने का तरीका पैन में तेल या घी डाले कटा हुआ प्याज डाले और हल्का सुनरा होने तक भुने फिर कटा हुआ टमाटर डाले इसमें नमक, मसाले और तिल डाले सभी को अच्छे से मिलाए और एक से दो मिनट तक पकाई फिर इसमें चवलाई के पत्ते डाले और इसे भुने इसमें उबले अंडे के टुकडे डाले अब आधा कप पानी डाले और इसे ढख दे धीमी आज पर तीन से पाच मिनट तक पकाई अंडा और चौलाई के पत्ते की करी तयार है आप मोसम के हिसाब से अपने इलाके में मिलने वाली पत्तेदार सब्जियों का उप्योग कर सकते है उदा हरनस्वरु पालक, मेथी के पत्ते, अर्भी के पत्ते आदी अगला पदार्थ चिकन बॉल करी है इसको बनाने के लिए आवश्चक सामगरी है 100 ग्राम चिकन कीमा एक कप या एक मुठी धनिया के धुले पत्ते एक बड़ा चमच दही, तीन चोथाई बड़ा चमच भूने अलसी के बीज आधा छोटा प्याज, आधा इंच अद्रक, दो से तीन लहसून की कलिया आपको इन मसालों की आवश्चक्ता होगी आधा छोटा चमच जीरा पावडर, आधा छोटा चमच धनिया पावडर आधा छोटा चमच गरम मसाला पावडर, आधा छोटा चमच जीरा, एक चोथाई छोटा चमच हल्दी पावडर आपको एक छोटा चम्मच तेल या घी की आवशकता भी होगी अपने स्वाद के अनुसार नमक ले बनाने का तरीका चिकन कीमा को कटोरे में डाले नमक और हल्दी डाले इसे 20 से 30 मिनट तक अलग रखे अब इस चिकन को चार भागों में बाटे और गोले बनाए चिकन बॉल को भाप में पकाने के लिए बरतन को एक चोथाई पानी से भरे बरतन में स्टैंड रखे फिर चिकन बॉल की प्लेट को स्टैंड पर रखे बरतन को ढग दे और 10 मिनट धीमी आँच पर पकाए अब तर्री के लिए पेस्ट बनाते हैं प्याज, धनिया के पत्ते, अद्रक, लहसुन, भुने अलसी के बीच मिकसर में डाले दही डाले और इसका मुलायम पेस्ट बनाए पैन में तेल या घी गरम करे और जीरा डाले इसके भुन्ने के बाद इसमें तयार पेस्ट डाले जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला और नमक डाले इसे अच्छे से मिलाए और इसे 2-3 मिनट तक पकाए फिर पैन में आधा कब पानी और भाप में पके चिकन बॉल डाले इसे ढखे और 5-7 मिनट तक धीमी आँच पर पकाए आज बंद करे और धनिया की कटी पतियों से सजाए चिकन बॉल करी तयार है अगला पदार्थ सीखेंगे चिकन कलेजे से भरी सावा की इडली इसके लिए हमें चाहिए 4 बड़े चम्मच या 60 ग्राम सावा 2 बड़े चम्मच या 30 ग्राम उड़त डाल 60 ग्राम या एक चिकन कलेजी आधा बारी कटा प्याज एक चोटा चम्मच निम्बू का रस आधा चोटा चम्मच अद्रक लहसुन पेस्ट आधा चोटा चम्मच मेथी दाना आवश्यक मसाले है आधा चोटा चम्मच हल्दी पावडर आधा चोटा चम्मच गरम मसाला पावडर एक चोथाई छोटा चमच धनिया पावडर आपको एक बड़ा चमच तेल या घी और एक चोथाई छोटा चमच नमक की भी आवशकता होगी बनाने का तरीका एक कटोरे में सावा को धोए और रात भर भीगो कर रखे इसी तरह उड़त दाल और मेथी दाना को धोए और एक साथ भीगोए अगली सुबह दोनों कटोरों से पानी निकाले इसमें थोड़ा सा पानी मिला कर इसका मुलायम पेस्ट बनाए थोड़ा नमक डाले और खमिर के लिए इसे साथ से आठ घंटे अलग रखे अब चिकन कलेजी को प्लेट पर रखे इस पर निम्बु का रस, हल्दी पाउडर और अधरक लसुन का पेस्ट लगाए बीस से तीस मिनट तक इसे अलग रखे फिर पैन में तेल गर्म करे और कटे प्याज को भूने इसे हल्का सुनेरा होने के बाद इसमें चिकन कलेजी डाले नमक, धनिया पाउडर और गरम मसाला पाउडर डाले सभी को अच्छे से मिलाए आधा कब पानी डाले और पैन को ढग दे इसे पानी के सुखने तक धीमी आँच पर पाच मिनट तक पकने दे मसाला तयार है इसके ठंडे होने के बाद चिकन कलेजी को बारिक टुकडों में काटे अब इडली के प्लेट पर घी या तेल लगाए थोड़े से खमिर उठे हुए पेस्ट को इडली प्लेट्स में डाले इसमें एक छोटा चम्मच चिकन कलेजी भरे फिर इसके उपर थोड़ा और इडली का पेस्ट डाले बाकी की इडली बनाने के लिए फिर से ऐसा करे इडली स्टैंड को प्रेशर कुकर में रखे और बीना सीटी लगाएं पकाए दस से बारह मिनिट धीमी आँच पर पकाए चिकन कलेजी से भरी सावा की इडली तयार है यह सभी आहार प्रोटीन, ओमेगा तीन फेटी एसीड और कोलीन से भरपूर है यह आहार विटामीन के अच्छे स्त्रोथ है जैसे विटामिन D, A, B2, B3, B6, B9 और B12 इन सभी आहारों में आईरन, जिंक, कैल्शियम और फोस्परस भी मौजूद होता है अच्छे स्वास्त के लिए इन खानों को बच्चे के आहार में शामिल करे अब यह टुटोरियल यही समाप्थ होता है यह स्क्रेप्ट विका सेमवाल द्वारा अनुवादित है मैं स्नेहां किता देवगेकर अब आप से विदा लेती हूँ हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद हमसे लिए लेती है